नमस्कार दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ कपीवा सिलाजीत की अन्बॉक्सिंग और रिव्यू सिलाजीत सबसे सक्तिसाली आयरुवेदिक जड़ी ब्यूटी खनी तच्वा में से एक है भारती आयरुवेदिक में सिलाजीत को सक्तिवर्धक, ओजवर्धक, दुरबलता को दूर करने वाला बताया गया है वहीं सिलाजीत से बूलने की बिमारी, ठकावाट, खून की कमी, पुरुस परजनन चमताओं में कमी और हाट से संबन्द बिमारियों में काफी लाबदायक बताया गया है सिलाजीत एक दुरलब औसदी है, ये हिमाली शेतरों में 8000 फिट की उंचाई वाली पहाड़ों में पाये जाता है हाला कि किसी भी इस्तानी रूप में उपलब्द सिलाजीत का उप्योग फायदेबंद नहीं होता है इसमें भारी मात्रा में धातों पाये जाती है जिस कारण सिलाजीत का सेवन आप सीधे नहीं कर सकते है इसे पहाणों से निकाल कर मशिनों दोरा सुद्धी करण कर खाने विग्यों बनाया जाता है ऐसे ही बहुत सारी कंपनिया जोई सिलाजीत को बनाती है ऐसे में दोस्तों कपिवा, हिमालेन, सिलाजित के हर बेज का परियुक साला परिक्षन किया जाता है सुद्ध सिलाजित को मेटल फिरी किया जाता है परियुक साला में हर बार परिक्षन करने के बाद एक जोई रिपोर्ट तयार की जाती है इनी बातों को ध्यान मर रखते हुए दोस्तों मार्केट में कपीवा शिलाजित की मांग बहुत ज्यादा बढ़ गई है एक औरिजनल शिलाजित में 80 से भी अधिक मात्रा में खनीच पाई जाते हैं जो इमिट्री बढ़ाने के सासा सारे रिक और मांसिक स्वास्ते के लिए फायदिमन होता है किसी भी शिलाजित के अंदर सबसे मुथ्पून तत्त होता है फुल्विक एसिड जो कि दो सो कपीवा शिलाजित के अंदर आपको 60% पी अधिक फुल्विक एसिड मिल जाता है जिसका नमें कपीवा शिलाजित सक्तिसाली एनरजी सप्लिफेंट बन जाता है शिलाजित में हाई ऑक्सिजन कंटेंट होता है जो लोग भारी वजन के साथ जिम्में कसरत करते हैं उन्हें ताकत और सहन सक्ति की जरुवत अधिक होती है आईरवेज विशेजिक्यों के मुताबिक शिलाजित एक रसायन ओसदी है जो परती कोशिगा को समय के साथ फिर से जिवित करती है जिसे मास्पेशियों में ताकत आती है पुरुस हमें स्टेमिना बढ़ाने के साथ सा इस पम काउंट भी बढ़ता है दोस्तों कुछ इस तरीके का बॉक्स आपको मिल जाता है कपीवा हिमालाइन शिलाजित का तो इसको हम अन्बॉक्स करके देखेंगे इसके साथ हमें क्या क्या से दिया गया है और हमें इसका परियो किस तरह के से करना है और हम एक औरिजिनल शिलाजित को कैसे पहचान सकते है इसमें हमें मिलता है दोस्तों शिलाजित और इसके साथ मिल जाता है स्पून और इसमें दोस्तों आपको मिल जाता है मदद से हम देखेंगे जैसे कि आप में देखा होगा सिलाजित बोलते हैं कि जितना खीच वो खीचता है लेकिन ऐसा नहीं है जो औरिजिनल शिलाजित आप देखोगे तो यहां पर आपको खीचाओ उसमें नहीं होगा जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की से आपको यहांपे औरिजिनल शिलाजीत कपीवा का देखनी को मिलेगा जो ये है औरिजिनल शिलाजीत जिसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं जो घंन्य गुड़ का बना रहता है उसको आप कितना खीच वगें तो खीच जाएगा उर लेकिन दोस्तो ओरिजिनल सिलाजित जो है आपको कुछ इस तरीक से दिखाई देगा लेकिन दोस्तो एक ओरिजिनल सिलाजित मिल पाना बहुत मुस्किल है सिलाजित का सिवन आपको दिन में एक बार करना है सुबह विरिखफास्ट करने के आदे गंटे बाद या फिर रात को डीनर करने के आदे गंडे बाद गुनगुने पानी में या दूद के साथ इसका सिवन कर सकते हैं इसमें आप देख सकते हैं एक सर्विन आपको जो है 200-250 मिलिगराम ही लेनी है इस से अधिक आपको नहीं लेना है कपीवा हीमालँ में हर बैज का परियोअ परिक्ष्ण किया जाता है में सुधयित की पहचान आप घर में بें कर सकते हैं दूसर जैसे आप पानी में जो इस लाजतर घुलो गें असानी से औरिज्णल जहत्या जाती हो है उसमें आप पानी के नीचे आप देखे होगे तो कोई भी पार्टिकल आपको नजर नहीं आएगा औरिजनल सिलाजित में औरिजनल सिलाजित पानी में बड़ी आसानी से गुल जाता है मिल जाता है उसमें आपको जाए कोई भी पार्टिकल नीचे नजर नहीं आएंगी मैं इसमें थोड़ा सा सिलाजित निकाल देखता हूँ निकालने के बाद पानी में थोड़ा सा गोल लेता हूँ ये ठंडा पानी है बिल्कुल नॉर्मल सा पानी जो कुछी दिर में देखोगे दोस्टों बड़ी आसानी से सिलाजित भूल जाएगी तो यहां पर आप देखते इसका गोल्डन कलर आ गया है जब भी दोस्तों आपको सिलाजित का परियोग करना है दोस्तों आप पानी में या दूद में इसी परकार पूरी तरगी से इसको घोल लेंगे उसे के बाद आपको इसका इस्तमाल करना है यह देखिए पूरा सिलाजीत हमारा इसमें घोल चुका है तो अब हम इसका इसका इस्तमाल कर सकते हैं गिलास में आप देखोगे तो यहां पर आपको कोई भी पार्टिकल यहां पर नजर नहीं आएंगे एक बार मैं आपको अच्छे से दिखा देता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं पूरी तरी की से जो है शिलाजी जो इसमें घुल चुकी है पानी में दोस्तों ऐसे भी आधाने से आप औरीजनल bonito को पहसां सकते हैं एक औरीजनल рок के बहुत हारे फाइदे हैं बैसे कमर के दर्ट कभुनों का दर्ट उसमें काफी फाइद आपको ऑनलाइन यह 900 रोपे तक देने को मिल जाएगा अगर आप यह पर्चेज करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको इस वीडियो के दिस्क्रिप्सिर मिल जाएगा आप वहां से इसे पर्चेज कर सकते हैं दोस्तों यह थी हमारी आज की अन्बोक्सिंग वीडियो वीडि